ओके, क्या आपको ऐसा लग रहा है आपका कोई फ्रेंड आपको WhatsApp में ब्लॉक कर दिया? आप जिसको मैसेज सेंड करना चाहते हो उन्होंने आपको ब्लॉक कर दिया, आपको थोड़ा कंफ्यूज हो रहा है, इसी में आपको समझ में नहीं आ रहा है सच में वो मेरे को ब्लॉक किया या उसका नेट पैक या डाटा पैक ख़त्म हो गया। क्योंकि अगर डाटा पैक ख़त्म हो जाते हैं तो आप जब किसी को मैसेज सेंड करते हैं उनका डाटा पैक ख़त्म हो जाता है तो आपके पास ओनली सिंगल टिक आता है जब आप मैसेज सेंड करते हैं। सेम अगर उसी ने आपको ब्लॉक कर दिया तो सेम जब मैसेज सेंड करेगा सेम सिंगल क्लिक आता है। तो इसमें आपको कंफ्यूज हो जाता है कि उसका डाटा पैक ख़त्म हुआ या आपको ब्लॉक किया। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक ट्रिक्स बताऊंगा, एक छोटा ट्रिक्स है जिसको फॉलो करके आपको 100% कंफर्म हो जाएगा कि उसने आपको ब्लॉक किया है या उसका डाटा पैक ख़त्म हो गया। तो दोस्तों ट्रिक्स कौन सा है उसको जानने के लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है dipu एंड आप सभी को स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर।
तो मैं आपको यहाँ पे डेमो दिखाऊंगा, अगर आपको क्रॉस Check करना है तो आप खुद भी देख सकते हैं। तो मेरा फ़ोन से जब मेरा फ्रेंड का फ़ोन में एक मैसेज सेंड करता हूँ हाई बोल के, जैसे मैं मैसेज सेंड कर देता हूँ, देने के बाद मेरे को यहाँ पे डबल क्लिक देखने के लिए मिल जाता है। इसका मतलब उनके पास मैसेज रीच हो गया, मीन्स पहुँच गया। एंड जब भी मेरा फ्रेंड वो मैसेज को रीड कर लेता है, मीन्स सीन कर लेता है, उसी टाइम क्या करता है, ये जो डबल क्लिक था ये ब्लू मार्क में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद यहाँ से सपोज़ उन्होंने उनका जो नेट कनेक्शन है बंद कर देता है, बाद में मैसेज सेंड करता हूँ हाई बोल के, जैसे सेंड करता हूँ तो मेरे पास ओनली सिंगल क्लिक देखने के लिए मिलता है। इसका मतलब मेरे को समझना होगा कि उनके पास नेट कनेक्शन बंद है। अभी नेक्स्ट क्या करता है, उन्होंने मेरा नंबर को ब्लॉक कर देता है, WhatsApp से मेरी नंबर को ब्लॉक कर देता है। जैसे ब्लॉक कर देता है तो ब्लॉक होने के बाद मैं उनको एक मैसेज सेंड करता हूँ, जैसे कि हेलो। जैसे हेलो मैसेज सेंड करता हूँ, सेम मेरे को भी सिंगल क्लिक देखने के लिए मिलता है, मीन्स ओनली एक राइट टिक देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ, मीन्स आप सभी कंफ्यूज हो जाता है कि उनके पास नेट नहीं है या उन्होंने आपको WhatsApp में ब्लॉक किया, क्योंकि ब्लॉक करने से भी ओनली सिंगल क्लिक आता है एंड आपको उनके पास नेट भी नहीं रहेगा तो ओनली एक टिक मार्क ही आता है। तो आपको कैसे समझ में आएगा कि उन्होंने आपको ब्लॉक किया कि नहीं? सिंपल तरीके से आप एक ग्रुप क्रिएट कर लीजिए आपका फ़ोन में, फ़ोन में जाइए, न्यू ग्रुप में जाइए, यहाँ पे जाके एक नया ग्रुप क्रिएट कर लीजिए। ग्रुप का नाम दीजिए डी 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 डी। तो एक नया मैं ग्रुप क्रिएट कर लिया। ग्रुप क्रिएट होने के बाद यहाँ पे मैं उनको ऐड करने का कोशिश करूँगा, जिनको मेरे को लग रहा है ये मेरे को ब्लॉक करके रखा है, तो उनको मैं यहाँ पे सर्च करूँगा। सर्च करने के बाद यहाँ पे मैं ऐड करने का कोशिश करूँगा। जैसे ऐड करने का कोशिश करूँगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं ऐड नहीं कर पाता है। यहाँ पे दिख रहा है कि could not add Sunil, okay. तो इसका मतलब आप यहाँ से कंफर्म हो सकता है कि आपका नंबर उन्होंने WhatsApp में ब्लॉक किया है।
तो दोस्तों आपने देखा कितना आसान तरीके से ओनली एक ट्रिक को फॉलो करके आप 100% कंफर्म हो सकता है कि आपका फ्रेंड आपको ब्लॉक किया कि नहीं WhatsApp में। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना था कि वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिए एंड अगर आप चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड आप कमेंट करके ज़रूर बताइए इसका बारे में आपको पहले से पता था या नहीं था। मीन्स आपको किसी ने ब्लॉक करने से आपको कैसे पता चलता है ये इसका बारे में आपको पता था या नहीं था। एंड WhatsApp का रिलेटेड अगर आप कोई भी सवाल रहेगा तो आप पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। तो थैंक यू दोस्तों, थैंक यू ऑल, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।